आज की ट्रेक्शन वीडियो है वो है जब अरब में कुरान आया तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हमें पता चलेगा उस टाइम पीरर पे क्या हुआ था क्यूंकि हम लोगों को पता है जब भी भी कोई चीज इनिशिली इंटर्ड्यूस होती है तो उस टाइम क्याइं तो हो सकता है उस टाइम पर लोगों से यह रेक्ट किया हो कि विग निशरूर किया होगा क्योंकि कोई भी चीज अगर हम एक्दम से इंटर्ड्यूस करते हैं कि इस पर दिशिक्षन क्या हुआ तो इस वीडियो में भी हम लोग देखते हैं कि उस टाइम पे लोगों का क्या रेक्शन था जब कुरान इंट्रड्यूस हुआ था तो लेस्ट आप वीडियो कि अरब के लोगों में दो खामिया थी नमबर वन चिट्टे अनपड़ जाहिल उजड़ हता के इन्हें बाकी लोग अम्मी कहा करते थे अम्मी नेरे अनपड़ दूसरी खामिय थी के ये लोग आपस में लड़ते रहते थे खामदानों के खामदान खतम हो जाते थे पानी पीने पलाने के उपर जगड़ा हुआ है तो दस साल लड़ाई हो रही है ये दो खामिय थे नमबर वन चिट्टे अनपड़ नमबर दो लड़ाकू लेकिन आपस में लेकिन दो खुबी हैं भी थी एक खुबी ये थी कि ये टफ महोल के आदी थी रिगिस्तान के रहने वाले गर्मियों में ये इतने मुश्क्र सफर करने वाले उट के उपर महीनों के सफर थ이가 थोड़ा सा साथ вн out समान के साथ और दूसरी खुबी ये थी जब किसी को जुबान देते थे ते नए पिर गर्दन ही कढ़ती थी पीछे नहीं इटते थे चाहिक इसी दुश्मन को भी जुबान दी ए अला ने उनकी ये दो खुबी ये इउटलाइस कर ली जिस जिस ने दी पर फिर गर्दनी कटी है और दूसी खूबी के और टफ महौल के आदी थे लेकिन लड़ते आपस में थे अल्ला तरह ने उनकी खामी कैसे पूरी की कि उनको एक लीडर ऐसा दे दिया जिसने सारे कबाइल को एक चड़ने के नीचे जमा कर दे और जहालत के लिए दूर करने के लिए उनको उनकी जुबान में किताब दे दे अब जिसने सुरह बकरा, सुरह निसा, सुरह माइदा हिवस की भी है उसके सामने कोई क्रिस्टिन का पादरी क्या यहुदियों का पादरी वो बैठ सकता था चिंतने उनके दलाइल थे, उन्होंने वो जुबानी याद किये वे थे तो वो लोग जो अपने आपको समझते थे कि हम बड़े अलामा हैं और ये उम्मी हैं उन उम्मीों ने उनको इल्म में भी उलटके रख दिया सिर्फ एक कुरान की वरे से और अल्ला ने लीडर दिया सारे अरब कबाइल जमा हुए वो अरबी जो आपस में लड़ते थे उन्होंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि अगर हम एक जंडे के नीचे जमा हो जाए तो हम दुनिये की सूपर पावर्स को लड़ सकते हैं रॉमन और पर्शियन अमपायर को और देखें सब पर कैसे उल्टा है उन्होंने विदिन सैवेंटीन इयर्स हर चीज उड़ा के रखती है सदियों की सलतनते लाखों की रिजर्वड आर्मीज रॉमन और पर्शियन परी दुनिया पर गूमते कर रही है जदीद असला है और इदर ये बद्दू है जिनके पास उंट है गोड़े हैं तलवारे हैं ना मनजरी की इनोंने कभी देखी ना इनके पास उस तरह के हाथी बड़े बड़े जो पर्शियन्स के पास थे बस चल पड़े हैं कलमा पड़ा हैं निकल कھड़े हुए फिर दुनिया ने देखा हैं कि हर चीज को उलड़के रखनी उनी के असले उन से छीन के उनी को उलड़के वो सारी की सारी बिजली के इसमें भरी थी हुए इस किताब थी किताब पढ़ते थे, इमान तादा करते थे जिहाद का क्यूं जिकर है इतना कुरान के अंदर क्योंकि अल्ला ने एक ऐसी उमद उठानी थी जिसमें तलवार के जोर पे उखाड़ना था रोमन और परशियन हम मानते हैं कि इसलाम तलवार के जोर पे फैला है लेकि यह तस्वीर का एक रूख है तस्वीर का दूसरा रूख ही है कि जो बदमाश सदियों से दुनिया पे हुकमरान थे और लोगों की रियाया का इस्तेसाल कर रहे थे अपनी रियाया का उन पे उन्होंने इतने टेक्सिस लगाए हुए थे उनको उखाड़ने के लिए क्या मिठी मिठी बाते चाहिए थी तारजमी साब के लेक्चर्स ने रॉमनों पर शियन पायर उखाड़नी थे ये तो उन लोगों के लिए ने मुसल्मान हो चुके हैं बदमाश कब अपनी पोस्ट छोड़ते हैं उनको फिर असले के जोर पर यू उखाड़ना था था और फिर अल्ला ने सहाब एकराम की तलवारे मुसल्बत की उनके उखाड़ दी फ्रीडम आफ एक्स्प्रेशन मिल गया फिर मामला सीधे होगे उस जमाने में बादशा का दीन राया का दीन होता था अगर कोई राया के ना कि मैं बादशा के दीन से अलाग होता हूँ कतल हो जाता था आप पता ही सायथ कैसे पहली है ये तो सारे बुद्परस थे कॉंस्टन्टाइन टू जिसके नाम पे कुस्तितनिया शेयर था जो बाद में मुस्मानों ने फता किया सुल्तान मुमन फाते ने तरकी वालों ने उस पे एक फिल्म ही बनाई है उर्दू डबिंग के साथ है एक इनिशिस में आप देख सकते है धाई तीन गंटे की जो फिल्में देखते हैं उनके लिए मौल्वियों के लिए नी तो उसने वो कॉस्तितनिया फता किया फिर उसका नाम इस्तंबूल रख दिया वो कॉस्टन्टाइन टू जो था वो क्रिस्टन हो गया था चुकि वो क्रिस्टन हुआ तो पूरी रियाया तीन बर्याजमों में पहली भी वो क्रिस्टन हो गई ऐसे क्रिस्टन्टी पहली है तो रियाया को वोई दीन रखना होता था जो हुक्मरान के पहले हुक्मरान दूसी तरफ पर्शियन जो है वो आतिश परस्त है उनके नीचे आतिश परस्ती का दीन चलना था तो ये फिर जुरूरत थी के फ्रीडम आफ अक्स्प्रेशन दिया जाता इसलाम ने तलवार के जोर पे इनको उखाड़ा इनकी बदमाशियां खतम की और ऐसी खतम हुई के बखारी मुस्लिम की यदीश नबी लेस्त ना आपनाइ एंकरीब कैसर खतम हो जाएगा पिर क्यामत तक कोई कैसर नहीं जोगा हएए हए सर ये पर्फिसिज अल्ला की तायित के साथ ही कोई जे सकता है अनकरीब किस्रा खतम हो जाएगा क्यामत तक कोई किस्रा नी होगा देख लें 15 सो साल हो गए है ना रोमन अमपायर दुबारा बनी ना परशियन अमपायर दुबारा बनी हतागे अब तो वो कंसेप्ट भी खतम होके मुलकों अला कंसेप्ट आगए और उस जमाने में ये बात करना एक ऐसे शक्स का जिसके उपर एमान लाने वाले गिंती के लोग हो बहुत बड़ी बात है और अल्ला ने फिर उखड़वाया और आज फ्रीडम अफ एक्सप्रेशन ऐसा है कि आज तलावत और ही होती है तो ट्रम्प भी बैठके सुन रहा होता है क्यों? हलाके वो क्रिश्टन है फ्रीडम अफ एक्सप्रेशन आ गया है आप जाएं अमेरिका में आप किसी बार्कीट में मसल्ला डाल के नमाज पढ़े कोई आपको मना नहीं करेगा उल्टा किसा सेल्फियं बना रहे होंगे कि यह क्या हो रहे है तो पहले को सोच सकता था कि फिरौन के सामने कोई नमाज पढ़ता जादू करों ने जरा सी बात की इमान लेके है तो तो बहुत हमें सूली दे दूए तो ये इसनाम इस दौर जदीद का खालिक है और ये दौर जदीद को तammen। तखलीक जो इसनामने दी है वो कौराण के दुए लिए एक अलामा वहीद्दीन खान सहाब इंडिया के 90 प्लास उन 계 Corps उनकि एज है इंग्लिश में भी एक किताब लिखी है God Arises खुदा उबरता है खुदा फिर जो उबर है ना जी कुरान के जरीए खुदा को तो खिर मखलू की जरूरत नहीं है लेकिन मखलूकात ने जो तुमाशा बनाया वा था ना उस तुमाशे को हमेशा के लिए अपने पेगंबर इमाम आजम स्यदोना वमौलाना मुहम्मद रसूललाई सल्लाई लिए वाले सल्म के जरीए शिर्क का खात्मा करके क्यामत तक के लिए दीन इस्टैबलिश किया इस किताब के जरीए अब ये किताब क्यामत तक नबी लिस्टाम का मौजज़ा है ये किताब है सर जिसने दुनिया पलड़ दी और ये वो किताब है जो हम सिर्फ अपनी बच्ची को जब रुखसत करने लगते हैं नीचे से बुखारते हैं और चूम के गलाफ में रख देते हैं इस से ज़्यादा इस कुरान को हम कोई हमें नी देते अलग ये कुरान इसलिए नाजली नहीं नहीं वावा ये तो हमारी किताबे जिन्दगी है लेकिन माशालला ऐसी साज़िश इसलाम के खिलाफ की है काफरों ने नी मुसल्मानों ने पूरी नेक्डीती के साथ जनादा निकाला दीन का और एक स्लोगन दे दी है कुरान भी ड्रेक्ट पढ़ना घुम्रा हो जोगे कुरान में बड़ी बड़ी मुश्किल चीज़े है इसको हाद दी लगाना ये यहुदी बात करते हैं तो हम कहते हैं अल्ला के दुश्मन है मुसल्मान का रहा है हम कहा है बिल्कु सही कहा है वो मेरा कलिप आया ना फिछ दे लेकिन मुझे एक मौलवी ने कहा है तो वो इसलाम 360 के ओपर जो उसने हमला किया तो मेरा कलिप भी उसके रिकार्ड हुआ है तो पहले तो लोग कहते थे यह हमी बाते करता है आप तो वीडियो में लोग रिकार्ड करा रहे है कि जी कुरान ड्रेक्ट नी पढ़ना आप गुमरा हो जाएगे अच्छा आयट तक आपने कभी नी सुना कुरान में कहा है कि यह गुमरा करता है वो तो अल्ला ने टांट किया कि जो कुरान पे इमान नहीं लाते वो गुमरा होते हैं जो इमान ले आए और बाद मान ले वो कैसे गुमरा होंगे यह तो तहरीफ की है नो ने तो इस किताब ने जनाब दुनिये की काया कलब की है और इसका टेस्ट आप तब ही फील कर सकते हैं जब आप अर्बी जानते हो थोड़ी पूर या फिर अगर आपने अर्दू में टेस्ट लेना है तो आम मुला मुदूदी रही महुला का तर्जमा पड़े वो उसी सोजो गुदास को ट्रासलेट करता है उर्दू के लुदू मैंने अभी तक किसी और बंदे के तर्जमे को नहीं देखा कि जो तर्जमे बड़े लोगों ने किया हमसा अबरिल्वी साब ने शरी थानवी साब ने इन दोनों के तर्जमे तो वैसे ही वक्त के साथ खतम होगे इसलिए से कि उसमें तो के लफाज जो है वो पुरानी अर्दू के है हमारे ने बच्चें को तो समझ नहीं आती ही लिखा क्या हुआ है हमने के संगते हलाग कर दी संगते हैं पता है किसे कहते हैं केई उम्मते हैं उन्हें उम्मत का तर्जमा संगत किया उस जमाने में चलता था आज कल अगर आप आला हजरत का ये तर्जमा रखे दो लोगों को नहीं समझ जाए लेकि मुदूदी साब ने चुके लेटेस्ट उर्दू में तर्जमा किया और फिर वो सोदो गुदास ट्रांसफर किया मेरे चैलेंज आप कोई कुरान की सूरत निकाले अपनी मर्जी की बाकी सारों के तर्जमे रखे फिर मुदूदी साब का भी पढ़े तो आपको लगेगा कि आपका दिल तेजिए धड़कने शुरू हो गया है अलफाज के चुनाओ फिर उसमे जो रिदम है और वो उन्होंने तर्जमा कुरान के मुकदमे में लिखा है कि मैंने देखा है कि हमारा नौजवान कुरान तर्जमे से लेके बैठसा भी एन तो बोर हो जाता है तो उनका मैंने समझाए कि क्यूं होता है बोर क्योंके वो तो पढ़ रहा है अर्दू में अर्भी में अर्भी उसने सीखनी कोई नहीं है और अर्दू उन्हें तर्जमा किया है वो उन्हें तर्जमा किया है असे स्टोरी बुग ये तो किताब जिन्दगी है ये तो जिन्दा किताब है बलके मुसल्मानों की जिन्दगी का सबब है सही मुस्लिम में अदीस अल्ला इस किताब के लिए से कौमों को रूच देगा और इस किताब के से लोगों को और उम्मतों को जवाल देगा जिसको डॉक्टर इकबाल ने फिर शेर में कहा वो जमाने में मुखजस थे मुसल्मा होकर और तुम खार हुए तारिक के कुरा होकर वो जमाने में मुखजस कौन? साबा, एलिबै, तावई, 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 और तुम खार हुए कौन? असी और सिर्व असी नहीं साड़े बज़ुर्ग मी ये ना सम्मझिएगा जाहरा आप तो हम कहा सकते हैं ना डाटर इकबाल के समाने में इंडिया, पक्स्तान, बंगलादेश के जितने बाबेया जिन्दा थे आए तो कहा सकते हैं मार गया है डाटर इकबाल जब ये शेर कहा रहा था तुम खार हुए एक तारिक कुरां होकर तो वो खार, आमजब वेलवी साब, अशुरी थानवी साब ये सारे लोग जिन्दा थे उस वक्त तो नहीं को ही कह रहे थे ना हता कि कुरां के तर्जमे को भी गुना समझा गया ये तो बहुत बात में तर्जमा हुआ है पहले तर्जमे शाव लिल्ला देली ने पिया पहले तो लोग गया थे तर्जमा करने की जुरुत नहीं है और यहां लोग थे बज़ुखों की बड़ी खिद्वात है हम पुछते हैं एक जार साल से बज़ुख यहां बैठे में किसी एक बज़ुख का कुरान का बुखारी का तर्जमा मुझे दिखा दे कि जी ये सुल्तान बहु ने देखे नी कुरान का तर्जमा किया ये जी दाता साब ने बुखारी शीव का तर्जमा किया क्या इंडिया पक्स्तान बंगला देश के लोगों की जुबान अर्बी थी फार्सी थी ना तो किसी बजग को तफीक नहीं हुई है कि कुरान का फार्सी में तर्जमा कर दे ये इतना बड़ा च्छका मैंने मारा है कि क्यामत तक ये रोएंगे आन्दा को के ना बजगोंकी खिदमाथ हैं हमारे प्रैमिनेस्टर साहब भी कहते हैं ने जी वो फ्रीद Одीन गंजजड शकर की बड़ी तर्जमा फ्रीद दीन गंजचड साहब ने कौन सा कुरान का तर्जमा किया अगर किसी ने कुरान का तर्जमा है नहीं किया بخاری مسلم کا ترجمہ نہیں کیا वो क्या खिदमात करता रहे वो अपनी तालिमात देते रहे सही गलत इसका फैसलाम नहीं करते वो तो पिर मैं और तरफ चल पड़ूँगा सिर्फ जो खिदमात वाला डौंग रे चाया वे ना वो मैं आपको बता रहूँ जतनों के मजार बनाएं वहा आपने किसी एक का तरजवा दिका दे कुरां का तो ये पर उनओने जान बूझ के सियास्ट की इसलाम के नाम के उपकर अपनी बात ने करवाते रहे सहर उनको पता था कुरां का तरजमा होगया सूरह जुमर और सूरत लणाम अगर उर्दू में आ गई तो बाबें को किसने पूजने है सर बुखारी का गर तर्जमा हो गया तो सारों ने तो रफली देन से नमाज पड़नी है और बाबे सारे बगार रफली देन अलेने ये वज़ा थी कि बड़ी श्यारी है उन्होंने एना समयों पोले संजे बहुत श्यार संजे और देख लेना फिर आप रजल्ट सामने आगए जिधर तर्जमे हुए है उक खनानी प्योद आदेते एथे आत्बंदा सी एए एथे बंदा है तो रजल्ट निकल आया ना इसलिए बज़र्ग जो काम करते हैं वो एकमत से खाली नहीं होता हाँ उन्होंने बड़ी श्यारी दिखाई है आपके साथ लेकिन अल्ला का वादा है कुर्बे क्यमत से पहले दीन को गल्बा मिलना है गल्बा बाबों के जरीए नहीं मिलना था इसी किताब से जिस किताब ने पहले गल्बा दिलाया है अब आज देखें बचा बचा इंडराइड फून खोले हुए है कोई आयत आती है तर्जमा पढ़ लेता है तो सर ये खिद्मत तो फिर इन्होंने की है ना इसलाम की अच्छा ये एंडराइड फून किस रहमत अल्ला ले ने बनाये था वो कहादे ने बज़ूर्ग ते दुनिये कलब कर देने से नगाह मार के ओ बज़ूर्गा नों लेया हो ते ठीपा मुबाइल लीजे चला सकते आप मुझे पता हैं मैं किसी बज़ूर्ग को कबर से निकालू और उसको की ये मुबाइल चला चला लेगा ये ये आपका बचा चला लेता है और किसी का गर इतना इमाना ना बज़ूर्गों के उपर तो आज बाले बज़ूर्गों पर भी है तो मैंने इनको बड़ी विज़ूर्ग जो जना आप दुनिये चला रहे हैं तो मैं इनको कहता हूँ आपको बज़ूर्गों के साथ जास पर बढ़ाते हैं जब दस किलो मिटर राइट पर पहुंच जाता है ये बोईंग जास जब पहुंचें तो हम पाइलिट को कहें के तू थे पाई बिसमिल्ला पढ़के थे पैरशूट ना कुछ जाए उन बज़ूर्ग चलान थे करहेगा अगले जाँ जागे उन यहों नहीं करहेगा खूदी होएगा सब काहाणिये हैं काहानियों का दोर खतम हो चुक जब एक तो इक नारा आम है कि काुछадा है कि ना मैं वाभी ना मैं बाभी मैं हूं मुस्लिम-एलमि किताル यह इन किता बहुते हैं अब आब आजाए सुरह अंतबा करा दो आजाए। तो जब कुरान आया अरब में तो उस टाइम पर हम सब को बताए कि कुरान फर्स्ट अरब में ही इंडर्डूश हुआ था तो क्या था कि आने से पहले वहां कि जो लोग थे वह आपस में ही लड़ते रहते थे और और उन्होंने मैंशन किया कि वह गोरे चिट्ट तो बहुत थे लेकिन उनको बुद्धी नहीं थी बिजनिस में अगर होते हैं तो वह लोग ज्यादा टेंशन उसी को पे करते हैं बट दी अन्होंने पीपल वह लोग क्या करते हैं बट जो अनेजुकेटिल लोग होते हैं वह जब देखो पंगे लेते रहते हैं लोगों के साथ में अब्यूस करते हैं एकदम से किसी को भी तो उस टाइम पे आरब में यह होता था कि लोग अनेजुकेटिड थे और सुन्दर दो बहुत थे ऑपस में ही लड़ते रहते थे और सेकेंडली वह लोग अपने की कम्यूनिटी वालों से लड़ते रहते थे तो उस टाइम पे क्या हुआ कुरान को उतारने का पॉपस यही था कि उन लोगों को एक प्रेटफॉर्म पर लेकर आया जा सके ताकि वह लोग समझ सकें कि एक्ट्र लाइफ का मीनिंग क्या है और जैसे कुरान में भी जिहाद वर्ट का काफी वार जिकर किया गया है तो मैंने पर पहले वाली वीडियो में मेंशन किया था कि जिहाद का मेनिंग यह नहीं है कि आप अन्नेसरी किसी को भी मार कर दो जिहाद का मेनिंग है यू है तो फाइट विद अदस बट पो यूर अगर आपको लगता है कि आपके राइट के अगेंस कुछ हो रहा है कोई अन्नेसरी आपके उपर अत्याचार कर रहा है तो अपने उन राइट को बचाने के लिए आपको जिहाद करना चाहिए यही चीज़ मेंशन की गई है कि उस टाइम पर जो रोमन और पर्शियन थे व अगर उस टाइम पर लोगों की इनकम भी इतनी ही होती थी दे वे एक्चुली वरकिंग हार्ड और उसके बाद में वो पी कर रहे थे तो उन्हें ही तो उन्हें के थू यह मैसेज दिया गया कि नहीं आपस में नहीं लड़ो अगर लड़ना है तो किसी ऐसी चीज के लिए जिसके लिए एक्चुली आपको लड़ना चाहिए हाना क्योंकि अन्ने से सरेगर को यह उत्याचार कर रहा है तो उन्होंने क्या क्या है उन्हें सबको एक लेट फॉम पर लेकर रहे उन्हें बताया गया गया लिए लेकिन अपने राइट के लिए तो प्रोटक्ट तो यह सारी चीजे थी इतनी स्ट्रॉंग इंपायर थी उनको उन्होंने हटा दिया वहां थे पावर से हटा दिया और उसके बाद में पूरे अरब में अगर आज भी हम देखे तो वहां पे इस्लामिक जो इस्लाम है उसका जंड़ा बुलंद है ना कि किसी और इंपायर का जाती पुलंद हैं लोग बहुत होशियारी थे अच्छा चांड रही चांड श्यारी नहीं होशियारी होशियारी दिखाते थे मिंसे उनका के जिसे समबडी ट्राइटू एक्ट स्मार्टली कि कि हाँ वही कि समबडी वोस ट्राइंग टू एक स्मार्टी कि अश्यारी जो से हुश्यारी होता है कि हुश्यार बनते हैं अपने अपको ठीक है तो उस टाइम पर अरब के जो लोग थे उनकी दो क्वालिटी थी कि एक तो वह इतने तुफ बन चुके थे विकर उने पूरे ज हैं कि वह इसी अपने सब्सक्राइब के साथ खूश्यारी कॉलग एक वाला पर बैटकी अनुक्र काई पर टूश्यारे खाने जाए बहुए कुछ हमारी बंची जो को कि इस तो इनकी या उनकी बॉह लोग लिए आएक यह चीज आज मैंने देखिए कई लोगों की अप्रिशियेट कि वह लोग अगर कोई प्रॉमिस करते हैं तो यह वाद में किसी भी चोटी मोटी चीज के लिए वो लोग अपनी बात से मुकर जाते हैं तो यह दो कॉलिटी उस टाइम पे उन लोगों में थी जिसको सिर्फ सही तरह यूटिलाइज करने की जरूरत थी तो उन लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आये उन लोगों को बताया कि क्या इंपोर्टेंस है कि आप लोगों को कुरान के बारे में पता होना चाहिए और अपने राइट्स के लिए लड़ना चाहिए तो यह कुरान ही था उनके राइट्स के बारे में अवेर्नेश दी और उन लोगों को एक्चुली बताया कि उनकी क्या स्ट्रेंथ है उसके बाद में उन लोगों ने दिखो कहते है ने किला फते कर लिया मिन्स वो लोग पर कि अगर हम लोग उसका जिहाद को गरत मिनिंग लेकि कुछ गरत चीज़े करें तो दीजी सम्थिंग जो बाबे होते हैं गलत लोगों को मैसिज देते हैं और उनकी जो पावर है उसका मिनिंग है वो यह है कि आपको अपने राइट्स के लिए लड़ना चाहिए फिर वो च उसमें भी नुमान अली साथ ने यही मेंशन किया था है तो अगर हम लोगों को एक्टल मैसिज पता करना है एक Gardak nochmal को है हमारे लिए तो हम लोगों को उसके जो एक्जेक्ट वर्ड है उनकी एक्चुल ट्रांसलेशन पता होने चाहिए अधरवाइस सुनानेंस हर चीज के होते हैं ऐसे ही जो जो वर्ड हैं उनके भी काफी सुनानम से हो सकते हैं अगर हम सोचेगे कि अचाहिए इस वर्ड का में आद के जो को डिए ओपध यह सब्सक्राइब को तो अगर आपकोर पता करना है कि क्या वासरे का है थिए प्लीज आपलोगों को अरभी की ए win के जो कुरहन दिए में अगर नहीं पता तो मेरी जो कुरान और हम वाली जो एपिसोड में बना रही हूं उसको जुरूर रहर कीजिए उससे आप लोगों को पता चलेंगे पूरी 600 सफे वाली बुक के बारे में अगर आपको पता करना है तो ओविसली यू नीड लॉट अप टाइम तो स्पैंड और तभी आप लोगों को पता चलेगा वट फिर भी कई उसमें ऐसे पैरेग्राफ्स हैं जिनको नुमानली साब ने मैंशन गिया है और उसका एक्जक् तो अब लॉट ने पर लॉट ने लॉट नहीं थी वहां पर इतना बरकत नहीं थी जगह पर रगी स्थान था बट कुरान के इंट्रड्यूस होने के बात में वहां पर इतना कुछ आया इतने चैंज़ आए और इसलाम भी पुरी दुनिया में फ्या तो आग की वीडियो को हम लोग यहीं पर खतम करते हैं लाइक शेयर और सिंस्क्राइब जरू करें ओल्ड पीपल या न्यू पीपल हो इतना बीबी ओके बाई बाई